So hello everyone, ये आज के दिन का दूसरा वीडियो है। आज के दिन का पहला वीडियो जो है अपलोड हो चुका है, बट यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा होगा क्योंकि जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तब वो अपलोड हो चुका है और जब मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ तब वो अपलोड नहीं हुआ है। तो ये जो वीडियो है जो आपको नहीं दिख रहा है, इस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन पे प्रोवाइड कर दूंगा, आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगा एंड वीडियो के एंड स्क्रीन में भी आपको कार्ड मिल जाएगा, या फिर आप चैनल पे भी जा करके डायरेक्टली देख सकते हो। इन तीनों में से आप जो चाहो वो कर सकते हो इस वीडियो को देखने के लिए, ये वाला वीडियो। और अभी का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले 828 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, सब्सक्राइब करो यार चैनल को एंड बेल आइकन प्रेस करके जल्दी से ऑल पे सेट करो क्योंकि 900 का टारगेट है और जल्दी से 900 का टारगेट हमें हिट कर हिट करना है। और इस वीडियो में बात करने वाले हैं कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। तो कमेंट रिक्वेस्ट क्या है, तो अगर आपको भी किसी भी स्टॉक को लेकर के कोई डाउट है, जस्ट आप कमेंट कर सकते हो कि यार मेरा एक्स वाई जेड स्टॉक है और इसके बारे में मुझे ये जानना है, मुझे इसका लॉन्ग टर्म व्यू चाहिए या फंडामेंटल जानना है, टेक्निकल्स जानना है, बिजनेस जानना है, डिटेल में जानना है, डिटेल एनालिसिस चाहिए, कुछ भी चाहिए, जस्ट आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। एंड यहाँ पे एक चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँगा, अगर आप सिर्फ और सिर्फ नाम लिखते हो तो यार बहुत प्रॉब्लम होती है समझने में, इसीलिए नाम लिखो। जैसे मान लो एक्स वाई जेड स्टॉक है तो उसका नाम लिखो, लेकिन उसके आगे पीछे ज़रूर लिखो कि मुझे इसके बारे में आखिर मतलब आपका क्वेश्चन क्या है, आपको जानना क्या है, तो वो चीज़ ज़रूर लिखो। और यहाँ पे आप देख सकते हो एक कमेंट है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। इन्होंने लिखा है कि Nilkamal is a good is good for long term. तो इन्होंने क्या पूछा हुआ है, इन्होंने पूछा हुआ है Nilkamal जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए कैसा है, ठीक है। तो अब मुझे एक आइडिया मिल गया, मुझे इसमें क्या इनको बताना है, इनका क्वेश्चन क्या है और मुझे आंसर क्या देना है। तो इससे आपका डाउट भी जल्दी सॉल्व होगा और काफ़ी टाइम भी आपका बचेगा, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ Nilkamal पे और सबसे पहले आप इसका मार्केट कैप देख लो, 3500 करोड़ का मार्केट कैप है, एक स्मॉल कैप कंपनी है और इन्होंने बोला हुआ है लॉन्ग टर्म व्यू पॉइंट, जो कि बहुत अच्छी बात है और मेरा व्यू पॉइंट भी इसमें लॉन्ग टर्म का ही होता। अगेन पहले बात, पहले ही आपको ये चीज़ मैं बता दूँ बता दूँ, डिस्क्लेमर है कि कोई भी रिकमेंडेशन इस वीडियो में मैं आपको नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ, किसी भी तरह का कॉल, टिप, बाइंग रिकमेंडेशन या सेलिंग रिकमेंडेशन मैं कुछ प्रोवाइड नहीं कर रहा हूँ। और इसमें रिस्क भी काफ़ी ज़्यादा है, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखना है, रिस्क भी इसमें बहुत ज़्यादा है क्योंकि स्मॉल कैप है तो ऑब्वियसली रिस्क तो होगा ही। खैर आगे बात करते हैं एंड यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं इसके बिजनेस के बारे में। एक ओवरव्यू टाइप देख लेते हैं कि आखिर बिजनेस क्या है इसका। तो कंपनी क्या करती है, कंपनी Nilkamal ट्रांसफॉर्म प्लस अच्छा plastic furnitures to complete furniture solution provider for home furniture, office furniture etcetera in various materials and upholstered products, ठीक है, अपहोस्टर्ड, ठीक है, जो भी है। तो यहाँ पे बिजनेस सेगमेंट के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो प्लास्टिक डिवीज़न, ठीक है। अब यहाँ पे कंपनी क्या बनाती है, कंपनी जो है वो फर्नीचर्स बनाती है, ठीक है। कैसे कैसे फर्नीचर्स, जैसे कि यहाँ पे कंप्लीट फर्नीचर सॉल्यूशन हो गया, जैसे कि होम फर्नीचर हो गया, ऑफिस के फर्नीचर्स हो गए, या फिर और भी अलग अलग तरह के फर्नीचर्स हो गए, वो सब कुछ। सबसे पहले जो बिजनेस सेगमेंट में पहला सेगमेंट आता है वो आता है प्लास्टिक डिवीजन। इसमें कंपनी क्या करती है, इसमें कंपनी तीन वर्टिकल्स पे फोकस करती है। पहला जो है वो मोल्डेड फर्नीचर, दूसरा रेडी फर्नीचर एंड मैट्रेस, और उसके बाद Nilkamal is the world's largest manufacturer of moulded furniture and Asia's largest processor of plastic moulded products. तो यहाँ पे जो मोल्डेड फर्नीचर्स मैंने आपको बताया, तो <clears throat> सॉरी, तो मोल्डेड प्लास्टिक फर्नीचर्स एक्चुअली, ठीक है, तो मोल्डेड प्लास्टिक फर्नीचर्स में नंबर वन पे है वर्ल्ड में, मोल्डेड फर्नीचर्स में नंबर वन पे है, लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है, एंड एशिया में नंबर वन पे है, एशिया में लार्जेस्ट प्रोसेसर है प्लास्टिक मोल्डेड प्रोडक्ट्स का। एंड बबल गार्ड डिवीजन, इसमें क्या होता है, company offer a range of unique honeycomb structured boards with the objective of changing the face of printing, packaging and production. तो ये सब चीज़ है। बाकी यहाँ पे और भी चीज़ें देख सकते हो, नीचे लिखा हुआ है। उसके बाद मटेरियल हैंडलिंग डिवीजन, तो इसमें क्या है, company is trying to be one stop shop and offers comprehensive product mix, जैसे bins, crates, pallets to material handling equipment, जैसे सेल्विंग, रैकिंग और ये सब कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे uh, सबसे पहले बात करते हैं रेवेन्यू मिक्स के बारे में। तो प्लास्टिक डिवीज़न जो है, प्लास्टिक डिवीज़न में 94% रेवेन्यू इसका प्लास्टिक डिवीज़न से आता है and lifestyle furniture, furnishing, accessories इनसे आता है 6%। तो मेनली जो इसका काम है वो प्लास्टिक डिवीज़न में ही है, यहाँ पे लिखा भी हुआ था पहले भी। आ, तो 94% जो है वो प्लास्टिक डिवीज़न से आता है। प्लस मैंने बताया कि ग्लोबल लीडर है, ग्लोबल में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और ये सब वो सब, ठीक है। ज्योग्राफिकल स्प्लिट के बारे में बात करें तो कंपनी 95% जो है डोमेस्टिक अपना जो है रेवेन्यू वो डोमेस्टिक से आता है कंपनी का, एंड 5% एक्सपोर्ट से आता है। तो कंपनी मेनली इंडिया में ही काम करती है और प्लास्टिक डिवीज़न में ही काम करती है। Manufacturing facilities and distribution network के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो इसको पूरा पॉज करके आप रीड कर सकते हो, ठीक है। एक्सपेंशन के बारे में बात करते हैं तो ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट है और कहाँ पे है वो सब आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। और क्या-क्या चीज़ के लिए है, जैसे मैट्रेस एंड सोफा बिजनेस के लिए, तो ये सब आप देख सकते हो। कस्टमर्स के बारे में बात करें तो it, it caters to various sectors like pharma, FMCG etcetera by providing range of crates, racking solutions, containers, pallets and now added with smart technology RFID tags, a range of waste disposal bins, industrial cleaning equipment etcetera for the sanitation and hygiene, for the sanitation and hygiene sector. तो यहाँ पे सब कुछ बताया गया कि जैसे कंपनी फार्मास्यूटिकल एंड एफएमसीजी में काम करती है, <coughs> सॉरी, फार्मास्यूटिकल एंड एफएमसीजी में काम करती है, एंड सैनिटेशन हाइजीन सेक्टर में भी इसका काम है और क्या-क्या चीज़ बनाती है, waste disposal bins and industrial cleaning equipment, ये सब कुछ। सब्सिडरीज एंड जॉइंट वेंचर अगर आप चाहते हो रीड कर सकते हो। नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स, फिर एमलगमेशन, स्ट्रेटेजिक फोकस, ये सब आप चाहो तो रीड कर सकते हो। जैसे वही है कि यहाँ पे जो भी फोकस है वो पहले का फोकस है, इसलिए मैं रीड नहीं कर रहा हूँ, बाकी आप पहले का फोकस भी देख सकते हो। इनका वही था to double its retail presence in ready furniture business by adding 75 more stores in financial year 23। तो फाइनेंशियल ईयर 23 में पचहत्तर सॉरी 75 स्टोर्स और ऐड करना था और मार्केट पेनेट्रेशन को इंक्रीज करने के लिए to ensure the entire product range is available in the deeper pockets of the country, मतलब पूरा जो प्रोडक्ट रेंज है वो पूरा अवेलेबल हो, मतलब कंट्री में, पूरा कंट्री में अवेलेबल हो, कहीं पर भी हो वो अवेलेबल होना चाहिए, ये सब कुछ इसका फोकस था। और भी चीज़ें कुछ लिखी हुई है और यहाँ पे कुछ कस्ट हाँ customisable material handling solutions provide करना, इसके ऊपर भी फोकस कर रही थी कंपनी। तो ये सब कुछ है, बाकी आपको बिजनेस समझ में आ गया होगा। fundamentals पे चलते हैं, सबसे पहले क्वार्टर्स देखते हैं। तो क्वार्टर्स कैसा आया हुआ है देख सकते हो, जून 22 एंड जून 23 इन दोनों को कंपेयर करने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं सेल्स के बारे में, 740 से 783 हो चुका है, इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है, खैर ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है लेकिन हाँ जो भी हुआ है अच्छी बात है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 69 से 74 वेरी गुड, मार्जिन 9% से 10% मार्जिन भी थोड़ा इंक्रीज हुआ है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 29 से 32 हो चुका है नेट प्रॉफिट, यहाँ पे भी अच्छा जंप है और प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी इंक्रीज हुआ है। तो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछोगे मुझे काफ़ी अच्छा लगा, नंबर्स अच्छे हैं, वेरी गुड नंबर्स, ठीक है, क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा आया हुआ है। प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी कंसिस्टेंट है, ठीक है, यहाँ पे 1500, फिर 1700, फिर 1750, फिर 1900, 1926, फिर 2000, फिर 2100, 2300, 2300, फिर 2200, 2000, यहाँ पे कोरोना का टाइम था, फिर 2700, 3000, एक, 3100, 3200, ऐसे करके, मतलब कंपनी इज कंसिस्टेंट, कंपनी कंसिस्टेंटली अपने सेल्स को इंक्रीज कर रही है। एंड अगर बात करें प्रॉफिट्स की तो प्रॉफिट्स के केस में भी कंपनी थोड़ी सी कम कंसिस्टेंट है, बट हाँ फिर भी ठीक है। ओवरऑल आपको जो है कंसिस्टेंसी थोड़ी कम देखने मिलेगी। जैसे देखो 62 के बाद जो है यहाँ पे ड्रॉप आ गया, तीन साल इसने काफ़ी कम परफॉर्म किया, फिर यहाँ पे 116, 124, 124, 118 फिर नीचे आ गया, फिर 142, फिर 130 नीचे आ गया, 83 नीचे आ गया, फिर 134, 138। तो हाँ प्रॉफिट्स मैं कहूँगा थोड़ा सा स्लो है और इनफैक्ट प्रॉफिट्स भी नहीं, मैं कहूँगा थोड़ा सा सेल्स के केस में भी ये स्लो है, क्योंकि अगर आपको नंबर्स अच्छे लग रहे हैं, देखो कंपनी कंसिस्टेंट है, नो डाउट अच्छी कंपनी है, कंसिस्टेंट कंपनी है, बट यहाँ पे जो ग्रोथ है वो आ, बहुत अच्छा नहीं है। दस साल का छः परसेंट, पाँच साल का आठ परसेंट, तीन साल का बारह परसेंट और टी टी एम का जो है सात परसेंट। तो ग्रोथ बहुत कम है, मतलब बहुत ही कम ग्रोथ है। और अगर आप प्रॉफिट्स में देखोगे तो और भी कम ग्रोथ है, मतलब बॉटम लाइन देखोगे तो दस साल का तेरह परसेंट फिर भी ठीक है, पाँच साल का एक परसेंट, तीन साल का माइनस एक परसेंट, टी टी एम का पच्चीस परसेंट इज गुड. बाकी तीन साल और पाँच साल काफ़ी, देखो अगर आप देखोगे भी ना, नंबर्स को भी देखोगे तो ये काफ़ी फंसा हुआ रहा। देखो एक 124 तो 124 में ही लगभग तीन साल के आसपास ये फंसा हुआ रहा। फिर 142 हुआ, उसके बाद अभी तक 142 को ब्रेक नहीं किया इसने। आप देखोगे तो 142 के ऊपर का नंबर अभी तक मतलब नेट प्रॉफिट के केस में फाइनेंशियल ईयर में 142 से ज़्यादा प्रॉफिट अभी तक नहीं हुआ है, चार साल हो चुके हैं। तो चार साल नहीं, तीन साल हो चुके हैं। तो ये चीज़ है। तो इसी वजह से मुझे सेल्स ग्रोथ इसमें पसंद नहीं आया, प्रॉफिट ग्रोथ भी इसमें कुछ खास मुझे पसंद नहीं आया। स्टॉक प्राइस के बारे में तो बातचीत ही नहीं करते हैं। आरओई की बात करें तो आरओई भी इसमें कम है। और हाँ, रिटेल में थोड़ा सा आरओई कम होता ही है, ठीक है। <clears throat> सॉरी, रिटेल में थोड़ा आरओई कम होता है, बट मैं फिर भी एक बार को आरओई मैं बोलूँगा यार कि आरओई फिर भी थोड़ा कम लग रहा है। अगर ग्यारह बारह परसेंट का आरओई है तो थोड़ा सा और आना चाहिए। बट ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो मुझे ओवरऑल जो है कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लगा इसमें, और uh, क्योंकि ज़्यादा ग्रोथ मुझे नहीं मिला। आरओई फिर भी एक बार को मैं मतलब मैनेज कर सकता हूँ कि चलो यार ठीक है, लेकिन हाँ ग्रोथ इज़ प्राइमरी, ग्रोथ तो चाहिए ही। आप इन्वेस्ट क्यों कर रहे हो ग्रोथ के लिए? तो आपके पैसे का ग्रोथ कब होगा? जब कंपनी ग्रो करेगी ना, तो आपका पैसा साथ में ग्रो करेगा। तो ग्रोथ मुझे इसमें नहीं दिख रहा है और ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। एंड अगेन मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा। बैलेंस शीट की बात करें तो अच्छी बैलेंस शीट है। मैं पहले भी मैंने कहा था कि बैलेंस शीट लगभग कंपनीज की अच्छी होती है। और रिजर्व्स बोरिंग के बारे में बात करें तो अराउंड तेरह सौ करोड़ का रिजर्व्स है। बोरिंग की बात करें तो वन सिक्सटी करोड़ का लॉन्ग टर्म बोरिंग है, ट्वेंटी एट करोड़ का शॉर्ट टर्म बोरिंग है, एंड लीज लाइबिलिटीज जो है वो वन सिक्सटी टू करोड़ की है। तो लगभग अगर मैं बोरोइंग्स, प्योर बोरोइंग्स की बात करूँ तो 188 करोड़ का जो है प्योर बोरोइंग्स है, विच इज़ वेरी लेस. मतलब रिजर्व्स के हिसाब से बहुत कम है, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। हाँ, ऑल्दो आप ये कह सकते हो कि देखो यार लॉन्ग टर्म बोरोइंग ज़्यादा है शॉर्ट टर्म बोरोइंग से, बट इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और सी डब्ल्यू I P की बात करें तो हाँ, कंपनी लगातार कुछ ना कुछ सी डब्ल्यू I P कर रही है और अच्छी बात है, अभी भी कंपनी जो है एक प्लांट पे काम कर रही है, कुछ अपने मैन्युफैक्चरिंग पे ही। और इन्वेस्टर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो है मैं कहता हूँ स्मॉल कैप कंपनी है, तो 65% के ऊपर मुझे जो है जो इन्वेस्टर का प्रोमोटर खासकर मुझे इसका परसेंटेज जो है 65 के ऊपर चाहिए, लेकिन यहाँ पे 64.5 है, तो फिर भी मैं एक बार यहाँ पे टिक मार सकता हूँ क्योंकि ठीक है यार, फिर भी 64.5 इज़ लाइक लगभग 65 मैं कह सकता हूँ। एफ I I's लगभग यहाँ पे एक परसेंट है ना के बराबर। डी I I's का परसेंट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है, सॉरी अगर आपको आवाज़ नहीं आया तो। डी I I's का परसेंटेज, ये जो डी I I's है इनका परसेंटेज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है, लगभग twenty percent D I I's है, विच इज़ वेरी गुड. और पब्लिक की बात करें तो लगभग साढ़े चौदह परसेंट का पब्लिक है और उसमें दो परसेंट जो है यहाँ पे एच एन आईज के पास है। मतलब यहाँ पे अगर आप माइनस कर दोगे, दो या ढाई परसेंट ही माइनस हटा दो इसको, और कितना हो जाता है तो फिर लगभग बारह परसेंट के आसपास जो है वो रिटेल इन्वेस्टर के पास है, विच इज़ ऑल्सो गुड. तो overall shareholding pattern is good, अच्छा है shareholding pattern, मैं इसे एक प्लस पॉइंट दे सकता हूँ। और uh, अगर बाकी बात करें तो बाकी मुझे और भी कुछ अच्छा नहीं लगा, ठीक है। एंड मैंने पहले भी वीडियोस में कहा हुआ है shareholding pattern is a secondary thing, growth is primary, R O is primary, ठीक है। और वो सब मुझे पसंद नहीं आया एंड वो मैं नेगेटिव पॉइंट देना चाहूँगा, ठीक है। ये सब sales growth and बॉटम लाइन टॉप लाइन ये मेरे लिए नेगेटिव है। आर ओ ई मैं नेगेटिव पॉइंट नहीं दे रहा, आर ओ ई फिर भी एक बार को चल जाएगा, बट हाँ ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया ये दोनों। तो फंडामेंटल्स की बात ये रही। और टेक्निकल्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप अगर देखोगे तो जहाँ पे ये जिस लेवल को इसने ब्रेक किया करेंटली, मतलब अगर आप देखोगे तो पहले यहाँ पे रेजिस्टेंस आया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस आया, रेजिस्टेंस आया, कंसोलिडेशन हुआ, लेकिन अब जो ये लेवल ब्रेक होता हुआ दिख रहा है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ जस्ट अ सेकंड। ये देख सकते हो ये लेवल जो है यहाँ पे इस कैंडल ने, फ्राइडे के कैंडल ने इस लेवल को ब्रेक कर दिया है। तो अगला जो सपोर्ट आता है वो मेरे हिसाब से आता है यहाँ पे 2259 के आसपास। और मैं यहाँ पे आपको बताना भी चाहूँगा क्यों, तो आप देख सकते हो सबसे पहले तो देखो यहाँ पे सपोर्ट, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, ये भी आप रेजिस्टेंस ले सकते हो, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, उसके पहले देखोगे तो सपोर्ट है। तो ये यहाँ पे काफ़ी बार जो है रेजिस्टेंस सपोर्ट का गेम हुआ है, इसी वजह से मैंने जो है यहाँ पे इसे मार्क कर दिया है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है। तो अगेन अगर यहाँ पे आएगा, मेरा, मैं अपना व्यू पॉइंट बता रहा हूँ, ठीक है, अगर मैं इसे बाई करता तो मैं क्या करता, ठीक है, मैं अपना व्यू पॉइंट बता रहा हूँ, नो रिकमेंडेशन एट ऑल। तो अगर ये यहाँ पे आता तो देन मैं यहाँ पे जो है एक फ्रेश बाइंग के लिए या एवरेजिंग के लिए, दोनों के लिए मैं जा सकता हूँ। Uh, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये जो लेवल है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है एंड इसके नीचे यहाँ पे ये भी एक लेवल है, ये वाला बॉक्स देखोगे तो यहाँ पे देखो पहले रेजिस्टेंस था, फिर सपोर्ट आया, फिर रेजिस्टेंस आया, फिर यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक हुआ और उसके बाद अभी खैर आया नहीं है। तो यहाँ पे ये भी एक काफ़ी अच्छा लेवल है, तो यहाँ पे भी फ्रेश बाइंग एवरेजिंग दोनों में कर सकता हूँ और यहाँ पे भी मैं कर सकता हूँ, दोनों में ही काफ़ी अच्छा है। बट अगेन अगर मुझे बाइंग करना होता तो फिलहाल मुझे इसमें कुछ खास इंटरेस्ट नहीं दिख रहा है। एंड ऑल टाइम हाई से भी ये ज़्यादा नीचे नहीं है, मतलब है नीचे, ऐसा भी नहीं है कि एकदम ही पास में है, 25% के आसपास नीचे है, 25-26%, which is good, which is good, ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो अगेन मैंने पूरा आपको एक्सप्लेन कर दिया एंड मैंने अपना व्यू पॉइंट बताया हुआ है कि मुझे फंडामेंटल्स कैसे लगे, मुझे बिजनेस कैसा लगा, मुझे टेक्निकल्स कैसे लगा, कोई रिकमेंडेशन मैंने नहीं दिया हुआ है, नो रिकमेंडेशन, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस का वीडियो था। एंड करते हैं वीडियो को यहीं पे, अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, पता ही आपको क्या करना है, और मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।